नमो रागवाय नमो रागवाय हम सब को आश्रिवाद देने के लिए उपस्तित पूजिनिय जगत गुरु स्री राम भज़ाचारी जी यहां पधारे हुए सभी तपस्वी वरिष्ट संतगाण रशीगाण मध्य प्रिदेश के राजपाल श्री मंगुभाई पटेल मुख्यमंत्री भाई सिवराज जी उपस्तित अन्य सभी महानुभाव देवी और सज्जनों मैं चित्रकुट की परम पावन भुमी को पूना प्रणाम करता हूं मेरा सोभाग है कि आज पूरे दिन मुझे अलग-अलग मंदिरों में प्रभुस्ति राम के दर्सन का आउसर मिला और संतों का आशिरवाद भी मिला है विशेश कर जगत गुरु राम भदराचारी जी का जो स्ने मुझे मिलता है वो अभीबूत कर देता है सभी सद्धे संदगन मुझे खुशी है कि आज इस पवित्र स्थान पर मुझे जगत गुरु जी की पुस्तकों के विवाचन का आउसर भी मिला है अश्टाध्याई भाष्य रामानंदाचारिय चरीतम और भगवान कर्ष्ट की राष्ट्र लीला यह सभी ग्रंथ भारत की महान ज्यान परंपरा को और सम्रुद्द करेंगे मैं इन पुस्तकों को जगत गुरु जी के आशिरवाद का एक और स्वरुप मानता हूं आप सभी को मैं इन पुस्तकों के विमोचन पर बधाई देता हूं मेरे परिवार जनो अश्टा ध्याई भारत के भाषा विज्ञान का भारत की बाउदिक्ता का और हमारी शोद संस्क्रित का हजारों साल पुराना ग्रंथ है कैसे एक एक शुत्र में व्यापक वाकरण को समेटा जा सकता है कैसे भार्षा को संस्क्रित विज्ञान में बदला जा सकता है महर्शी पानिनी की हजारों वर्थ पुरानी रच्रा इसका प्रमान है अब देखेंगे दुनिया में इन हजारों वर्षों में कितनी ही भाषा आई और चली गई नई भाषाओं ने पुरानी भाषाओं की जगए ले लेकिन हमारी संस्क्रित आज भी उतनी ही अक्षुन उतनी ही अटल है संस्क्रित समय के साथ परिश्कृत तो हुई लेकिन प्रदूशित नहीं हुई इसका कारण संस्क्रित का परिपक्व व्याकरण विज्ञान है केवल चौदा महेश्वर सुत्रों पर टिकी है भाषा हजारों वर्षों से सस्त्र और सास्त्र दोनों ही विधाओं की जननी रही है संस्क्रित भाषा में ही रुष्यों के द्वारा वेद की रुचाये प्रकट हुई है इसी भाषा में प्रतंजली के द्वारा योग का विज्ञान प्रकट हुआ है इसी भाषा में दौनवंत्री और चरक जैसे मनिश्यों ने अरुवेत का सार लिखा है इसी भाषा में कृषी प्रासर जैसे गरंतों ने कृषी को स्राम के साथ साथ सोथ से जोडने का काम किया है इसी भासा में हमें भारत बुमी के द्वारा नाट्ट सास्त्र और संगित सास्त्र का उपहार मिला है इसी भासा में कालिदाज जैसे विद्वानों ने साहित्य के सामर्त से विश्व को हरान किया है और इसी भासा में अंतरिक्ष विज्ञान, धरुमेद और युद्ध कला के गंध भी लिखे गए है और ये तो मैंने केवल कुछी उदान दिये है ये लिस्ट इतनी लंबी है कि आप एक राष्ट के तौर पर भारत के विकास का जो भी पक्ष देखेंगे उसमें आपको संस् के योगदान के दर्शन होंगे आज भी दुनिया की बड़ी-बड़ी उनिवरसिटीज में संस्क्रित पर रिसर्च होती है अभी हमने ये भी देखा है कि कैसे भारत को जानने के लिए लिठ्वानिया देश की राज़ित ने भी संस्क्रित भासा शिखी यानि संस्क्रित का प्रसार पुरी दुनिया में बढ़ रहा है साथियों गुलामी के एक हजार साल के कालखन में भारत को तरह तरह से जड़ों से उखाड़ने का प्रयास हुआ इनी में से एक था संस्कृत भार्षा का पुरा बिनाश हम आजाद हुए लेकिन जिन लोगों ने गुलामी की मान्चिक्ता नहीं गई वो संस्कृत के प्रती बैर भाव पालते रहे कहीं कोई लुप्त भाषा का कोई शिलालेग मिलने पर ऐसे लोग उसका महिमा मन्न करते हैं लेकिन हजारों वर्सों से मोजूद संस्कृत का सम्मान नहीं करते हैं दूसरे देश के लोग मात्रू भाषा जाने तो ये लोग प्रसमसा करेंगे लेकिन संस्कृत भाषा जानने को ये पिछडेपन की निशानी मानते हैं इस मानसिक्ता के लोग पिछले एक हजार साल से हारते आ रहे हैं और आगे भी कामियाब नहीं होंगे संस्कृत केवल परंपराओं की भाषा नहीं है ये हमारी प्रगती और पहचान की भाषा भी है बीते नव वर्षों में हमने संस्तृत के प्रसार के लिए व्यापक प्रयास किये हैं आधुनिक संदर्व में अश्टा ध्याई भाष्य जैसे ग्रंथ इन प्रयासों को सफल बनाने में बड़ी भूमिका निभाएंगे मेरे परिवार जनों राम भधराचारे जी हमारे देश के ऐसे संत हैं जिनके अकेले ज्यान पर दुनिया की कई उनिवर्सिटीज स्टड़ी कर सकती है बच्पन से ही भावतिक नेत्र नहोने के बावजोर आपके प्रज्या चक्षु इतने विक्सित हैं कि आपको पूरे बेद वेदांग कंठस्त है आप सेक्डों ग्रंतों की रतना कर चुके हैं भारतिय ज्यान और दर्सन में प्रस्तांत्रही को बड़े-बड़े विद्वानों के लिए भी कठीन माना जाता है जगद गुरुजी उनका भी भाश्य आदुनिक भाशा में लिख चुके हैं इस तरका ज्यान ऐसी मेधा व्यक्तिकत नहीं होती ये मेधा पूरे राष्ट्र की धरोहर होती है और इसलिए हमारी सरकार ने 2015 में स्वामी जी को पत्व विफूशन से सन्मानित किया था साथियों स्वामी जी जितना धर्म और अध्यत्म के खेत्र में सक्री रहते हैं उतना ही समाज और राष्ट के लिए भी मुखर रहते हैं मैंने जब स्वच्च भारत अभ्यान के नव रत्नों में आपको नामित किया था तो वो जिम्मेदारी भी आपने उतनी ही निष्टा से उठाई थी मुझे खुशी है कि स्वामी जी ने देश के गौरव के लिए जो संकल्प किये थे वो अब पूरे हो रहे हैं हमारा भारत अब स्वच्च भी बन रहा है और स्वस्थ भी बन रहा है मा गंगा की धारा भी निर्मल हो रही है हर देश स्वासी का एक और सपना पूरा करने में जगद गुरू राम वज़राचारे जी की बहुत बड़ी भूमी का रही है अदालत से लेकर अदालत के बाहर तक जिस राम मंद्र के लिए आपने इतना योगदान दिया वो भी बन कर तयार होने जा रहा है और अभी दो दिन पूर्व ही मुझे अयोध्या में स्री राम जन बोविमी तरक तिर्थक्षेत्र ट्रस्द्वारा प्राण प्रतिष्टा समारों में सामिल होने का निमंत्रण मिला है इसे भी मैं अपना बहुत बड़ा सवभाग्य मानता हूं सभी संतगण आजादी के 75 वर्ष के आजादी के 75 वर्ष से आजादी के 100 वर्ष के सबसे अहम कालगण को यानि 25 साल देश जो अब उसे अमृत काल के रुप में देख रहा है इस अमृत काल में देश विकास और अपनी विरासत को साथ लेकर चल रहा है हम अपने तिर्थों के विकास को भी प्रात्विक्ता दे रहे हैं चीत्रकूर तो वो स्थान है जहां आध्यात्मिक आभावी है और प्राकूर्तिक संदरिय भी है 45,000 करोड रुपिय की केन बेत्वा लिंक परियोजना हो मुंदेल खंड एक्स्प्रेस वे हो डिफेंस कोरिडोर हो ऐसे प्रयास इस खेत्र में नई संभावनाए बनाएंगे मेरी कामना और प्रयास है चित्रकूर्ट विकास की नई उचाईयों पर पहुँचे एक बार फिर पुझ्य जगत गूरु से राम भज़ाचारी जी को मैं आदर पूर्वक प्रणाम करता हूँ उनके आशिरवात हम सब को प्रणा दे शक्ति दे और उनका जो ज्यान का प्रसाद है वह हमें निरंतर मार दर्शन करता रहे इसी भावना को प्रकर करते हुए मैं रदे से आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जय श्याराम ओम आब्रहमन ब्राहमलो ब्रहम बर्चसी जायतामा